हेलो दोस्तों, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं STUDYCOMMERCE। और आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं Positioning के बारे में। आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी आईडी है नीरज पांडे ऑफिशियल। आप मेरे वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज यहाँ पूछ सकते हैं। आप हमारे लेक्चर के पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं एट जस्ट रुपीज़ फाइव हंड्रेड। आप इस दिए गए नंबर पे हमें पे कर सकते हैं। नंबर है 7317240017। आप हमें PhonePe, Google Pay या किसी भी UPI के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप इस दिए गए नंबर पे हमें WhatsApp के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। हम पिछले कुछ वीडियो में STP approach के बारे में डिस्कस कर रहे थे, जिसमें S for segmentation, T for targeting और आज हम P पढ़ने वाले हैं यानी Positioning के बारे में। तो मैंने STP approach पे पहले ही दो वीडियो बना लिया है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में भी आपको इन दोनों वीडियो का लिंक मिल जाएगा। फिर भी यहाँ पे मैं सेगमेंटेशन और टारगेटिंग को ब्रीफली डिस्कस कर दे रहा हूँ। सबसे पहले बात करते हैं सेगमेंटेशन की। तो जब हम लार्ज मार्केट को छोटे-छोटे स्मॉल सेगमेंट्स में डिवाइड कर देते हैं तो उसे हम सेगमेंटेशन कहते हैं। अगर मैं आपसे टेक्निकल टर्म्स में बात करूं तो जब हम लार्ज हेट्रोजीनियस मार्केट को हम जब छोटे-छोटे होमोजीनियस मार्केट में डिवाइड कर देते हैं तो उसे हम सेगमेंटेशन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इंडिया में रहने वाले लोगों को अगर हम उनकी इनकम के बेसिस पे अगर हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, for example high income group, medium income group या लो इनकम ग्रुप के बेसिस पे अगर डिवाइड कर दिया तो इसे हम सेगमेंटेशन कहते हैं। अब बात करते हैं टारगेटिंग का। सेगमेंटेशन के बाद एक फर्म को अपने सारे सेगमेंट्स को, वेरियस सेगमेंट्स को इवैल्यूएट करना पड़ता है और डिसाइड करना पड़ता है कि किस सेगमेंट को उसे टारगेट करना है। इसे हम टारगेटिंग कहते हैं। फॉर एग्जांपल, अभी हमने देखा कि हमने इंडिया में रहने वाले जितने भी लोग हैं उनको उनके इनकम के बेसिस पे तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है। फॉर एग्जांपल, यहाँ पे आपने हाई इनकम ग्रुप को टारगेट कर दिया तो इसे ही हम टारगेटिंग कहेंगे। अब बात करते हैं Positioning की, जो आज का टॉपिक है। सबसे पहले ये जानते हैं कि Positioning होता क्या है। मैं यहाँ पे दो ब्रांड नेम लिखता हूँ, आपको बताना है कि आप इन दोनों ब्रांड के बारे में क्या सोचते हैं। पहला ब्रांड है रियलमी, आप रियलमी का फ़ोन यूज़ करते हो, और दूसरी तरफ है एप्पल। आपको ये बताना है कि आप दोनों ब्रांड नेम को देख के आप क्या सोचते हो। फॉर एग्जाम्पल, क्या आप ये सोचते हो कि एप्पल जो है एक प्रीमियम ब्रांड है, लग्जरियस ब्रांड है, और दूसरी तरफ जो रियलमी है वो इकोनॉमी क्लास के लिए बनाया गया एक ब्रांड है। तो ये जो सोच है आपकी, इसी को हम Positioning कहते हैं।
यानी कि एक कंज्यूमर के माइंड में किसी भी प्रोडक्ट को लेके क्या सोच है, उसकी क्या प्लेस है, इसे ही हम पोजिशनिंग कहते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मैं आपको नूडल्स का एग्जांपल दूं कि आप अपने दिमाग में नूडल्स का एग्जांपल लीजिए, तो क्या आपके दिमाग में मैगी आ रहा है दो मिनट का? या मैं आपको अलमीरा के बारे में बोलता हूं कि आप किसी ब्रांड का नाम बताओ, तो क्या गोदरेज आ रहा है आपके दिमाग में? तो यही पोजिशनिंग होता है, यानी कि किसी भी कंज्यूमर के माइंड में किसी भी प्रोडक्ट को लेके उसकी क्या इमेज है, क्या प्लेस है, इसे ही हम पोजिशनिंग कहते हैं। फॉर एग्जांपल, ऑटोमोबाइल मार्केट के अंतर्गत जो मारुति 800 है उसे पोजीशन किया गया है एज अ इकोनॉमी क्लास के लिए, यानी कि मारुति 800 जो है वो मिडिल इनकम ग्रुप के लिए बनाया गया है। और दूसरी तरफ जो मर्सिडीज़ है वो लग्जरी कार है, यानी जो हाई इनकम ग्रुप है उन लोगों के लिए बनाया गया है। तो ये होता है पोजिशनिंग। तो यहाँ पे हम प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं तो इसे हम ProductPositioning कहते हैं। अगर मैं टेक्निकल टर्म से बात करूँ कि ProductPositioning होता क्या है, तो ये एक तरीके का कॉम्प्लेक्स सेट ऑफ परसेप्शंस होता है, इंप्रेशंस होता है या फीलिंग होता है जो एक कंज्यूमर किसी भी प्रोडक्ट के बारे में एक फीलिंग बनाता है, एक सोच बनाता है कंपेयर टू जो कॉम्पिटिटर्स के प्रोडक्ट हैं उनके कंपैरिजन में। तो ProductPositioning इतना इम्पोर्टेंट है क्यों? क्योंकि आपने देखा कि कंज्यूमर खुद एक इमेज बनाता है कि एक प्रोडक्ट जो है उसका क्या स्थान होना चाहिए, क्या वो महंगा प्रोडक्ट है, क्या वो सस्ता प्रोडक्ट है, ये कंज्यूमर के खुद की परसेप्शन होती है। तो हम ProductPositioning करते ही क्यों हैं? अब देखिए कि एक मार्केटर जो है वो अपना प्रोडक्ट इस चीज़ पे तो छोड़ नहीं सकता कि कंज्यूमर उसको क्या समझते हैं या कंज्यूमर क्या फील कर रहे होंगे, क्या उनका क्या इंप्रेशन होगा या क्या उनका परसेप्शन होगा। इसीलिए यहाँ पे लिखा गया है कि marketer do not want to leave their products position to chance, यानी कि मार्केटर जो है वो ये नहीं चाहता कि छोड़ दो कंज्यूमर पे, वो सोचेगा कि प्रोडक्ट किस तरीके का है। इसीलिए जो मार्केटर होते हैं वो पोजीशन को प्लान करते हैं ताकि जो मैक्सिमम एडवांटेज है वो उस प्रोडक्ट से ले सके और काफ़ी प्रॉफिट बना सके। अब यहाँ पे लिखा गया है कि choosing a differentiation and positioning strategy. अब हमें ये तय करना होगा कि हम किस तरीके से अपनी पोजिशनिंग स्ट्रेटजी बनाएंगे, लेकिन उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है डिफरेंशिएशन होना आपके प्रोडक्ट में। डिफरेंशिएशन का क्या मतलब है? जैसे जब आपने ये तय किया कि रियलमी जो है वो इकोनॉमी क्लास के लिए बनाया गया है और एप्पल जो है वो एक प्रीमियम ब्रांड है, तो इन दोनों के बीच में जो आपने डिफरेंस बताया है कि एक आ, कम इनकम ग्रुप वाला परचेस करता है और दूसरा जो है वो हाई इनकम वाला ग्रुप वाला जो पर्सन है वो परचेस करता है, तो ये डिफरेंशिएशन आपने किस बेसिस पे की है? तो ये डिफरेंशिएशन हो सकता है कि एप्पल का क्वालिटी काफ़ी अच्छा हो, काफ़ी प्रीमियम लुकिंग हो, काफ़ी ड्यूरेबल हो। इस तरीके से कुछ बेसिक डिफरेंशिएशन है जो आगे हम पढ़ने वाले हैं।
तो डिफ्रेंसिएशन और पोजिशनिंग टास्क के अंतर्गत तीन तरीके के स्टेप्स आते हैं, तीन स्टेप इसके अंतर्गत आते हैं। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हैं कि चार स्टेप दिया गया है, घबराइए मत। चौथा जो स्टेप है वो इफेक्टिव कम्युनिकेशन का है, यानी कि जो भी आप स्ट्रेटजी बना रहे हो उसे कंज्यूमर को डिलीवर भी करना ज़रूरी है। तो मेन आपको ये तीनों सिर्फ याद रखने हैं। फर्स्ट दिया गया है identifying a set of differentiating competitive advantage on which to build a position. Second दिया गया है choosing the right competitive advantage, और थर्ड दिया गया है selecting an overall positioning strategy. ये तीन पॉइंट में ये सारा लेक्चर खत्म हो जाएगा। तो डिटेल में इसको पढ़ेंगे आप, ध्यान से बस इन चीज़ों को सुनते रहिए। सबसे पहले बात करते हैं identifying possible value differences and competitive advantage. सबसे पहले हमें ये आइडेंटिफाई करना होगा कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो दूसरे कॉम्पिटिटर से किस तरीके से अलग है, और हम यहाँ पे ये भी देखेंगे कि वो हमारा प्रोडक्ट जो है वो सिर्फ डिफरेंट ना हो बल्कि हमें कॉम्पिटिटिव एडवांटेज भी मिले। अब बात करते हैं कॉम्पिटिटिव एडवांटेज की कि कॉम्पिटिटिव एडवांटेज होता क्या है। तो जब एक कंपनी अपने कॉम्पिटिटर के कंपैरिजन में अपने कस्टमर को ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड करता है तो उसे हम कॉम्पिटिटिव एडवांटेज कहते हैं। अब ये कॉम्पिटिटिव एडवांटेज दो तरीके से प्राप्त किया जा सकता है। पहला होता है अपने प्रोडक्ट के प्राइस को कम कर देना। जैसे Xiaomi है, वो मोबाइल फ़ोन बनाती है, तो उसका जो प्राइस होता है उसके कॉम्पिटिटर से हमेशा कम होता है, चाहे वो वन प्लस हो, चाहे सैमसंग हो, चाहे एप्पल हो, इन सारे कॉम्पिटिटर्स के कंपैरिजन में उसके प्रोडक्ट का प्राइस जो होता है वो कम होता है, तो इसे हम कॉम्पिटिटिव एडवांटेज कहते हैं। दूसरा एक और तरीका है कि अगर आपके प्रोडक्ट का प्राइस ज़्यादा है तो आप ज़्यादा बेनिफिट भी प्रोवाइड करिए जो उस हायर प्राइस को जस्टिफाई कर सके। फॉर एग्जांपल एप्पल, उसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा होता है लेकिन काफ़ी हद तक वो जस्टिफाई भी कर देता है हायर प्राइसेस को। तो फर्स्ट पॉइंट में हमने पढ़ा था कि identifying possible value differences and competitive advantage, यानी हमें कॉम्पिटिटिव एडवांटेज को आइडेंटिफाई करना होता है और हमें वैल्यू डिफरेंसेस को भी आइडेंटिफाई करना होता है, यानी डिफरेंसेस को भी आइडेंटिफाई करना होता है। Positioning में क्या होता है कि आपका प्रोडक्ट जो है वो किस तरीके से दूसरे से अलग है, ये भी हमें आइडेंटिफाई करना होता है। तो जब हम पॉइंट ऑफ डिफरेंशिएशन की बात करते हैं, यानी कि जब कोई भी मार्केटर ये सोचता है कि हमें अपने प्रोडक्ट को अलग दिखाना है, तो वो किस तरीके से अलग दिखा सकता है। अलग-अलग तरीका है डिफरेंशिएशन का, जैसे product differentiation, service differentiation, channel, people और इमेज डिफरेंशिएशन। ये तरीका है डिफरेंशिएशन का।
एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन की। अब एक प्रोडक्ट अपने कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट से किस तरीके से अलग है, ये होता है प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन। अब एक कॉम्पिटिटर का प्रोडक्ट और आपका प्रोडक्ट किस तरीके से अलग है, फॉर एग्जांपल आपका फीचर्स जो है वो कॉम्पिटिटर के फीचर से ज़्यादा अलग है, ज़्यादा बेहतर है, परफॉर्मेंस आपका प्रोडक्ट का ज़्यादा अच्छा है, या फिर स्टाइल और जो डिज़ाइन है वो भी बेहतर है, तो इसे हम प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन कहते हैं। फॉर एग्जांपल बोस, बोस क्या है, एक स्पीकर बनाने वाली कंपनी है जो काफ़ी अच्छे डिज़ाइन के और काफ़ी अच्छे साउंड वाले स्पीकर्स बनाती है, जिनका बेस काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। तो ये एक प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन का एग्जाम्पल हो गया। नेक्स्ट है सर्विस डिफरेंशिएशन। अभी तक आपने देखा कि फिजिकल जो प्रोडक्ट है वो डिफरेंशिएशन क्रिएट करता है, लेकिन एक फर्म जो है वो सर्विस के थ्रू भी डिफरेंशिएशन क्रिएट कर सकता है। अब सर्विस के थ्रू डिफरेंशिएशन कैसे क्रिएट किया जा सकता है? फॉर एग्जांपल जो भी आप सर्विस दे रहे हो वो काफ़ी फास्ट हो, कन्वीनियंट हो कंज्यूमर को, और जो डिलीवरी है वो भी केयरफुली हो, तो सर्विस डिफरेंशिएशन इस तरीके से हो सकता है। यहाँ पे मैंने एक खूबसूरत सा एग्जांपल आपको दिया है। अमेरिका में एक जगह है टेक्सास, तो बैंक ऑफ टेक्सास जो है वो सर्विस प्रोवाइड करता है। आप जानते हैं कि बैंक एक सर्विस इंडस्ट्रीज के अंदर आती है, तो बैंक जो है वो सातों दिन खुले होते हैं। जनरली आप देखते हो मंडे टू सैटरडे ही बैंक खुले होते हैं, लेकिन जो बैंक ऑफ टेक्सास है वो ऑफर करता है seven day a week, even शाम तक भी आपको ये सर्विस मिलेगी। तो आप दूसरे बैंकिंग सर्विस को देखो तो वहाँ पे आप मंडे टू सैटरडे आप जा सकते हो, वहाँ पे काम कर सकते हो। लेकिन ये जो बैंक ऑफ टेक्सास है वो अलग है। कैसे अलग है? क्योंकि वो पूरे हफ्ते खुला रहता है और शाम के टाइम पे भी सात आठ जो भी टाइमिंग हो उस टाइम पे भी वो खुला रहता है। तो सर्विस डिफ्रेंसिएशन के थ्रू भी हम डिफ्रेंसिएशन दिखा सकते हैं। नेक्स्ट है चैनल डिफ्रेंसिएशन। अभी तक आपने देखा कि हम प्रोडक्ट डिफ्रेंसिएशन कर सकते हैं, सर्विस डिफ्रेंसिएशन कर सकते हैं। अब हम चैनल डिफ्रेंसिएशन के थ्रू भी अपने प्रोडक्ट को अलग दिखा सकते हैं। चैनल डिफ्रेंसिएशन के अंतर्गत क्या होता है कि जो भी आपका चैनल कवरेज है वो आप बेहतर कर सकते हो दूसरे से, एक्सपर्टीज आप बढ़ा सकते हो और आपका जो परफॉर्मेंस है वो भी आप बेहतर कर सकते हो कंपेयर टू कॉम्पिटिटर्स, और इस तरीके से आप कॉम्पिटिटिव एडवांटेज गेन कर सकते हो through channel differentiation. For example Amazon dot com ये क्या करता है, हर जगह पे इंडिया पे आप कहीं पे भी प्रोडक्ट मंगाना चाहते हो वहाँ पे ये मंगा सकता है। लेकिन अगर आप कुछ जो नए ब्रांड्स हैं जैसे अरबी जो कस्टमाइज पर्स बनाता है, वो आप किसी गांव में ऑर्डर नहीं कर सकते, वहाँ डिलीवरी नहीं वो पहुँचा पाएगा क्योंकि उसका जो चैनल कवरेज है वो उतना नहीं है। लेकिन अमेजॉन का क्या है, चैनल कवरेज ज़्यादा है, तो ये एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज होगा।
अब बात करते हैं पीपल डिफ्रेंसिएशन की। तो पीपल डिफ्रेंसिएशन के अंतर्गत ये दिया गया है कि कंपनी में जो भी लोग आपके काम कर रहे हैं वो आपके कॉम्पिटिटर से ज़्यादा बेहतर हों। इसके लिए ज़रूरी है कि जो भी एम्प्लॉय काम कर रहे हैं उनको अच्छी तरीके से आप हायर करो, उनको प्रॉपर ट्रेनिंग दो, तब जाके आपका कंपनी अच्छी सर्विस दे सकता है। फॉर एग्जांपल डिज्नी वर्ल्ड जो है, वहाँ के जितने भी एम्प्लॉय हैं वो काफ़ी फ्रेंडली हैं, काफ़ी केयरिंग हैं, क्योंकि उनको इस तरीके से ट्रेनिंग दिया गया है कि वो लोगों को हमेशा खुश रखे ताकि अधिक से अधिक लोग वहाँ पे आएँ। जैसे आप बारबेक्यू नेशन कभी गए होगे तो आप वहाँ देखे होंगे कि वहाँ के जो लोग होते हैं वो काफ़ी वेलकमिंग होते हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से आपको ट्रीट कर रहे होते हैं। तो ये है पीपल डिफ्रेंसिएशन। इसके अलावा भी आप देखते हो कि आप उन दुकान में जाते हो जहाँ पे लोग काफ़ी अच्छे होते हैं, तो जहाँ पे लोग अच्छे होंगे, जहाँ पे एम्प्लॉयज़ अच्छे होंगे, वहाँ पे एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज होता ही है। अब बात करते हैं ब्रांड इमेज डिफ्रेंसिएशन की। जब कोई भी कंपनी जो है वो एक तरीके के प्रोडक्ट, लगभग एक तरीके के जो प्रोडक्ट होता है वो ऑफर करता है, तब भी एक कंज्यूमर दो ब्रांड के बीच में किसी एक को ही सेलेक्ट करता है, और वो इसलिए करता है क्योंकि वहाँ पे ब्रांड इमेज एक इम्पॉर्टेंट रोल निभाती है। इसीलिए किसी भी कंपनी या ब्रांड इमेज को इस तरीके से होना चाहिए कि वो एकदम अलग और यूनिक हो, यानी वो यूनिक हो और बेनिफिट प्रोवाइड कराता हो कंज्यूमर को। यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि ब्रांड इमेज को बनाने में काफ़ी हार्डवर्क लगता है, क्रिएटिविटी लगता है, और ये ब्रांड इमेज लॉन्ग टर्म में ही डेवलप हो पाता है। यहाँ पे मैंने कुछ एग्जांपल दिया है, जैसे मैकडोनल्ड का लोगो दिया गया है, गूगल लोगो या एप्पल का जो कटा हुआ सेब आप देख रहे हैं, ये सिर्फ एक लोगो नहीं है बल्कि एक स्ट्रॉन्ग कंपनी या फिर ब्रांड रिकॉग्निशन है, यानी कि एक तरीके से एक उसकी पहचान है ब्रांड की, सिर्फ उसका लोगो ही काफ़ी है। तो ब्रांड इमेज के थ्रू भी हम डिफ्रेंसिएशन क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि कुछ कंपनी जो है वो अपने ब्रांड नेम को कुछ कलर के साथ एसोसिएट कर लेते हैं, जोड़ लेते हैं। जैसे कोका कोला जो है वो रेड कलर के साथ एसोसिएटेड है, आईबीएम जो है वो ब्लू कलर के साथ है, और यूपीएस जो है वो ब्राउन कलर के साथ है। अब बात करते हैं सेकेंड स्टेप की। सेकेंड स्टेप है choosing the right competitive advantage. First step में आपने पढ़ा कि हमें जो भी पॉसिबल वैल्यू डिफरेंसेस हैं उनको आइडेंटिफाई करना है, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज को आइडेंटिफाई करना है, और सेकंड स्टेप था कि उनमें से हमें राइट कॉम्पिटिटिव एडवांटेज को सेलेक्ट करना है, यानी उन डिफरेंसेस को हमें सेलेक्ट करना है जो कि हमें कॉम्पिटिटिव एडवांटेज भी देते हों। तो मान लेते हैं कि एक कंपनी है जिसने पोटेंशियल डिफरेंसेस जो है वो आइडेंटिफाई कर लिया है, अब उसे किसी एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज को सेलेक्ट कर लेना चाहिए, यानी एक वैल्यू डिफरेंसेस को सेलेक्ट कर लेना चाहिए जो कि कॉम्पिटिटिव एडवांटेज भी उसको प्रोवाइड करती हूँ। यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि जो भी कंपनी है उसे ये डिसाइड करना होता है कि उसे कितने डिफरेंसेस को प्रमोट करना चाहिए और कौन से।
तो सबसे पहले बात करते हैं how many differences to promote. क्या किसी भी कंपनी को एक डिफरेंस को प्रमोट करना चाहिए? डिफरेंस मतलब आपने देखा product differentiation, channel differentiation, service differentiation, brand image differentiation, ये आपने डिफरेंट डिफरेंशिएशन के बारे में अभी पढ़ा। तो यहाँ पे वही क्वेश्चन आ रहा है कि कितने डिफरेंसेस को एक कंपनी को प्रमोट करना चाहिए। तो ज़्यादातर जो मार्केटर हैं उनका ये कहना है कि किसी एक डिफरेंसेस को आप प्रमोट करो जिसमें आपको कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिलता है, जिससे कस्टमर को ज़्यादा बेनिफिट प्रोवाइड होता है, उसी को आप टारगेट करो और प्रमोट करो। दूसरे मार्केटर का ये कहना है कि कंपनी को अगर वो चाहता है तो वो एक से अधिक डिफरेंशिएशन को प्रमोट कर सकता है, लेकिन यहाँ पे चैलेंज ये है कि क्या वो कंपनी एक से अधिक जो डिफरेंसेस हैं उसको प्रमोट कर सकता है, क्या वो एक से अधिक डिफरेंसेस को प्रमोट करने के स्थिति में है। अब बात करते हैं विच डिफरेंसेस टू प्रमोट, कौन-कौन से डिफरेंसेस को प्रमोट करना चाहिए। क्या सारे डिफरेंसेस जो हैं वो प्रमोट करने लायक होते हैं या सिर्फ कुछ डिफरेंसेस को प्रमोट करना चाहिए। तो यहाँ पे लिखा गया है कि not all differences are meaningful और वर्थवाइल, यानी कि सभी ब्रांड डिफरेंसेस जो होते हैं वो मीनिंगफुल नहीं होते हैं, लायक नहीं होते हैं। और जितने भी डिफरेंसेस होते हैं उसके साथ ही कंपनी का जो कॉस्ट होता है वो भी बढ़ता जाता है। अगर आप अपने कॉम्पिटिटर से अपना प्रोडक्ट अलग करना चाहते हैं या अलग तरीके से बनाना चाहते हैं तो उसमें आपकी अलग कॉस्ट इंक्लूड होगी, कॉस्ट बढ़ेगी। एक एग्जांपल से बताता हूँ कि सारे जो ब्रांड डिफरेंसेस है वो मीनिंगफुल नहीं है। सिंगापुर में एक होटल है, होटल का नाम है वेस्टिन स्टैमफोर्ड होटल। अब इस होटल ने एक एडवर्टीजमेंट में ये बताया कि ये जो होटल है वो वर्ल्ड का टॉलेस्ट होटल है। अब क्या ये किसी भी टूरिस्ट के लिए क्या इम्पोर्टेंट चेंजेस हैं या डिफरेंसेस हैं? तो आंसर है नो। इसका ज़्यादातर जो टूरिस्ट हैं उन पे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ा, यानी ये डिफरेंसेस जो है वो मीनिंगफुल नहीं है, बल्कि ज़्यादातर जो टूरिस्ट हैं उनका ये मूड ऑफ कर दिया। तो इससे ये पता चलता है कि सभी जो ब्रांड डिफरेंसेस हैं वो मीनिंगफुल नहीं है, वर्थवाइल नहीं है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि कैसे हमें ये पता चलेगा कि हमें कौन से डिफरेंस को हमें इम्प्लीमेंट करना चाहिए या फिर कौन सा डिफरेंस जो है वो बेनिफिशियल है कंपनी के लिए। तो यहाँ पे कुछ क्राइटेरिया दिया गया है, अगर कोई भी ब्रांड डिफरेंसेस अगर इन क्राइटेरिया को सेटिस्फाई करता है तो वो डिफरेंसेस जो है वो वर्थ है, लायक है। फर्स्ट है इम्पॉर्टेंट। तो आपको ये देखना होगा कि जो भी डिफरेंस आप दे रहे हो, यानी अपने कॉम्पिटिटर से आपका प्रोडक्ट जो भी अलग है, जिस तरीके से अलग है, क्या वो अपने कस्टमर को हाई वैल्यू बेनिफिट प्रोवाइड कर रहा है, क्या वो ज़्यादा उनको बेनिफिट प्रोवाइड कर रहा है। नेक्स्ट है डिस्टिंक्टिव।
इसके अंतर्गत ये दिया गया है कि जो भी आप प्रोडक्ट प्रोवाइड करा रहे हो वो एक तरीके से अलग हो, कॉम्पिटिटर्स जो हैं वो इस तरीके के डिफरेंसेस को प्रोवाइड ना कर सके, या फिर आप इस तरीके से प्रोवाइड करो कि वो एक यूनिक तरीका हो, यानी आप अपने प्रोडक्ट के डिफरेंशिएशन को इस तरीके से प्रोवाइड करो कि वो एक यूनिक तरीके से कस्टमर के सामने जाए। नेक्स्ट है सुपीरियर। अब जो आपका डिफरेंसेस है वो इस तरीके का होना चाहिए कि वो सुपीरियर हो, यानी दूसरे ब्रांड से आपका जो डिफरेंस है वो सुपीरियर हो और सेम बेनिफिट भी प्रोवाइड करता हो। नेक्स्ट है कम्युनिकेबल। जो भी डिफरेंसेस आप प्रोवाइड कर रहे हो वो कम्युनिकेबल भी होना चाहिए, यानी कंज्यूमर तक उस बात को पहुंचना भी चाहिए कि ये आपका ब्रांड दूसरे ब्रांड से अलग है, और विजिबल भी होना चाहिए, यानी कंज्यूमर को दिखना भी चाहिए कि ये प्रोडक्ट वाकई में अलग है। नेक्स्ट है प्रिमिटिव। प्रिमिटिव का मतलब ये है कि आपका प्रोडक्ट जो है वो प्रिमिटिव होना चाहिए, यानी कॉम्पिटिटर्स जो है उसको आसानी से कॉपी ना कर सके, यानी जो भी डिफरेंसेस आपने प्रोडक्ट में बनाया है वो आसानी से कॉम्पिटिटर कॉपी ना कर सके। नेक्स्ट है अफोर्डेबल। जो भी आप डिफरेंसेस बना रहे हो, डिफरेंस क्रिएट कर रहे हो प्रोडक्ट में, वो अफोर्डेबल भी होना चाहिए, यानी buyer can afford to pay for the differences, यानी जो भी डिफरेंस है उसके लिए कंज्यूमर अफोर्ड भी कर सकता हो। फॉर एग्जांपल सैमसंग ने आपने देखा कि फोल्डिंग फ़ोन बनाया, लेकिन उसका प्राइस जो है था वो एक लाख से ऊपर है, तो क्या सभी बायर उसको अफोर्ड कर सकते हैं? आंसर है नहीं, यानी ये डिफरेंस जो है वो अफोर्डेबल नहीं है। नेक्स्ट है प्रॉफिटेबल। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब भी आप डिफरेंस क्रिएट कर रहे हो तो ये आपकी कंपनी के लिए भी प्रॉफिटेबल होना चाहिए। अगर ये प्रॉफिटेबल नहीं है तो इस तरीके का डिफरेंशिएशन क्रिएट करने का कोई मतलब नहीं। तो अभी आपने देखा कि सबसे पहले हम वैल्यू डिफरेंसेस को और कॉम्पिटिटिव एडवांटेज को आइडेंटिफाई करते हैं, फिर हम राइट कॉम्पिटिटिव एडवांटेज को सेलेक्ट करते हैं, और तीसरा दिया गया है selecting an overall positioning strategy, यानी कि अंत में हमें ओवरऑल Positioning स्ट्रेटजी को अपनाना होता है। अब ओवरऑल Positioning स्ट्रेटजी का मतलब क्या है? मतलब है मिक्स ऑफ बेनिफिट, यानी जितने भी बेनिफिट है उन सब का एक मिक्सचर जो होता है वो ओवरऑल Positioning होता है। फॉर एग्जांपल BMW कार जो है वो अल्टीमेट ड्राइविंग मशीन मानी जाती है, यानी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस होता है, लेकिन क्या सिर्फ एक एलिमेंट काफ़ी है इस प्रोडक्ट को बेचने के लिए? नहीं। तो हम क्या करते हैं, हम इसे कहते हैं कि ये लग्जरी प्रोडक्ट भी है, स्टाइलिंग भी है, और इसके अलावा जो भी ये प्राइस चार्ज करता है उसको वो कहीं ना कहीं जस्टिफाई भी करता है। तो ये जो मिक्स ऑफ बेनिफिट है इसे हम ओवरऑल Positioning कहते हैं। अब यहाँ पे दिया गया है कि the full positioning of a brand is called brand value proposition. इसी को हम ब्रांड वैल्यू प्रोपोजिशन के नाम से भी जानते हैं, यानी मिक्स ऑफ ऑल बेनिफिट्स।
तो यहाँ पे फाइव विनिंग वैल्यू प्रपोजिशन दिया गया है जो आपको जानना इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट दिया गया है मोर फॉर मोर, यानी कि ज़्यादा बेनिफिट आपको मिलेगा प्लस ज़्यादा चार्जेस भी आपसे किए जाएंगे, यानी अप स्केल प्रोडक्ट और सर्विसेज होगा, यानी टॉप नॉच प्रोडक्ट होगा, लेकिन उसके लिए आपको ज़्यादा प्राइस भी चार्ज किया जाएगा। और इस तरीके के जो प्रोडक्ट होते हैं सिर्फ हाई क्वालिटी के नहीं होते बल्कि प्रेस्टीज वाले भी होते हैं, यानी आपको खरीदने के बाद गर्व होगा, आपको काफ़ी खुशी होगी। जैसे रोलेक्स वॉचेस या आईफोन, मर्सिडीज, बीएमडब्ल्यू, आप कोई भी एग्जांपल ले सकते हैं। तो ये क्या है, वैल्यू प्रोपोजिशन होता है एक तरीके से। ओवरऑल जो पोजिशनिंग होती है वो होता है मिक्स ऑफ बेनिफिट होता है। लेकिन यहाँ पे मोर फॉर मोर जो वैल्यू प्रोपोजिशन है उसका एक डिसएडवांटेज भी होता है कि ज़्यादा जो ब्रांड होते हैं वो इमिटेशन कर सकते हैं। जैसे शाओमी जो है वो एप्पल का इमिटेशन करता है, तो मोर फॉर मोर ये था। नेक्स्ट है मोर फॉर द सेम, यानी कि जब एक ब्रांड जो है वो इस तरीके की क्वालिटी दे रहा है जो कंपेरेबल हो, जिसको हम कंपेयर कर सकते हैं एट लोअर प्राइस, तो उसे हम मोर फॉर द सेम कहते हैं। फॉर एग्जांपल टोयोटा, टोयोटा आप जानते हैं शायद जापान की कंपनी है जो कार बनाती है, उसने एक कार लॉन्च किया जो था छत्तीस हज़ार डॉलर में। अब ये जो more for the same value proposition है, इसमें ये ब्रांड क्या कर रहा है, वो इस तरीके की क्वालिटी दे रहा है जो किसी दूसरे ब्रांड से हम कंपेयर कर सकते हैं लेकिन लो प्राइस में प्रोवाइड कर रहा है। जैसे मर्सिडीज और बीएमडब्ल्यू जो है उसी तरीके के फीचर जो है वो बहत्तर हज़ार डॉलर में दे रहे हैं। तो ये था मोर फॉर द सेम, जिसको हम साइड बाय साइड कंपैरिजन कर सकते हैं। नेक्स्ट है the same for the less. Same for the less का मतलब है कि ब्रांड सेम होगा लेकिन कम पैसे में, यानी डीप डिस्काउंट में। अब हम सब जानते हैं कि सभी लोग एक अच्छा डील चाहते हैं। जैसे इंडिया में फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, मिंत्रा है, उसी तरीके से यूएस में बेस्ट बाय है या वॉलमार्ट। तो बेस्ट बाय और वॉलमार्ट जो है वो इस तरीके के पोजिशनिंग अपनाता है। अब आप देख रहे हैं कि सेम ब्रांड है और लो प्राइस पे यानी डीप डिस्काउंट दिया जाता है, तो इतना डिस्काउंट ये कंपनी दे कैसे पाती है? क्योंकि इनके पास होता है सुपीरियर परचेजिंग पावर। ये ब्रांड से जो कंपनी होती है उनसे बहुत बड़े पैमाने पर प्रोडक्ट खरीदती हैं और पर यूनिट कॉस्ट यहाँ पे कम आती है, इसीलिए वो काफ़ी डिस्काउंट दे पाती हैं। नेक्स्ट है लेस फॉर मच लेस, यानी नेक्स्ट वैल्यू प्रोपोजिशन जो है वो है लेस फॉर मच लेस, यानी कि ऐसा वैल्यू प्रोपोजिशन जिसमें प्रोडक्ट का जो ऑफर है वो कम है, यानी product that offer less and therefore cost less, यानी कि जब प्रोडक्ट कम ऑफर करता है तो आपसे कम चार्जेस भी किया जाता है। जैसे आप धर्मशाला में रहोगे तो सौ दो सौ रुपये में रात में रह सकते हो। आप छोटे मोटे होटल में रहोगे तो वहाँ का चार्जेस एक हज़ार, दो हज़ार होगा। आप उससे बड़े होटल में रहोगे तो ज़्यादा चार्जेस होगा, आप फाइव स्टार होटल में रहोगे तो उससे भी ज़्यादा चार्जेस होगा। तो ज़्यादातर जो ट्रैवलर होते हैं, जो ट्रैवल करते हैं, वो ये नहीं चाहते कि होटल में अननेसेसरी की चीज़ें हों और उसके वजह से चार्जेस बढ़ जाए, जैसे पूल हो गया, अटैच रेस्टोरेंट हो गया या फिर जिम हो गया, तो इसके लिए जो होटल है वो ज़्यादा चार्जेस करते हैं। तो आज के टाइम पे जो होटल इंडस्ट्री है वो less for much less value proposition को अपनाती है, यानी कि कस्टमर को उतना ही देती है जितना उनको ज़रूरत है और कम चार्ज करती है। फाइनल है मोर फॉर लेस। ये सबसे ज़्यादा विनिंग वैल्यू प्रोपोजिशन माना जाता है, लेकिन ये काफ़ी टफ होता है। सबसे पहले जानते हैं कि मोर फॉर लेस का मतलब क्या है। जब कोई कंपनी ऐसी वैल्यू प्रोपोजिशन प्रोवाइड करती है जिसके अंतर्गत आपको ज़्यादा बेनिफिट दिया जाता है लेकिन लेस प्राइस पे दिया जाता है। फॉर एग्जांपल जियो का आप एग्जांपल लें तो आपने रिलायंस जियो का देखा कि स्टार्टिंग में जब भी ये लॉन्च हुआ तो तीन महीने छः महीने आपको फ्री में दिया गया आपको सर्विस इंटरनेट यूज़ करने के लिए। लेकिन क्या ये लाइफ टाइम ये पॉसिबल है? तो लाइफ टाइम ये वैल्यू प्रोपोजिशन पॉसिबल नहीं है। शॉर्ट टर्म में तो आप देख सकते हो कि एक अच्छा पोजीशन कंपनी एस्टेब्लिश कर सकती है, यानी वो शॉर्ट टर्म में तो ये वैल्यू प्रोपोजिशन कस्टमर को दे सकती है दे सकती है, बट लॉन्ग टर्म में किसी भी कंपनी के लिए ये काफ़ी टफ हो जाता है ये सर्विस प्रोवाइड करना। यानी मोर फॉर लेस का मतलब क्या है, ज़्यादा बेनिफिट कम प्राइस में। अभी आपने फाइव विनिंग वैल्यू प्रोपोजिशन के बारे में देखा जो एक कंपनी अपना सकती है। अब एक इंपॉर्टेंट टर्म के बारे में बात करते हैं जो है पोजिशनिंग स्टेटमेंट। तो पोजिशनिंग स्टेटमेंट एक स्टेटमेंट ही होता है जो कि किसी कंपनी या ब्रांड का पोजिशनिंग स्ट्रेटजी बताता है, जिसमें ये पता चलता है कि जो टारगेट सेगमेंट है यानी टारगेट मार्केट है वो कौन है और उनकी नीड क्या है और हमारा जो ब्रांड है उनका कॉन्सेप्ट क्या है और किस तरीके से वो वैल्यू प्रोपोजिशन प्रोवाइड कर रहे हैं, यानी पॉइंट ऑफ डिफरेंस क्या है। फॉर एग्जांपल एवरनोट जो कि एक डिजिटल कंटेंट मैनेजमेंट एप्लीकेशन है जो कि उन लोगों के लिए बनाया गया है जो काफ़ी बिजी रहते हैं। अगर उनको कुछ नोट करना है, कुछ कैप्चर करना है या कुछ उनको याद आ गया जो उनको नोट करना है या कोई उनका आइडिया है जो वो तुरंत लिखना चाहते हैं, तो वो एवरनोट उनको सर्विस प्रोवाइड करता है कि आप उस एवरनोट एप्लीकेशन पे नोट कर लें और बाद में जब भी ज़रूरत हो तो आप फास्ट तरीके से उसको एक्सेस कर सकते हैं। जैसे आप मोबाइल में एक ऐप होता है टू डू लिस्ट आप बनाते हो, उसी तरीके से एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है एवरनोट। तो इसके टारगेट सेगमेंट वो कंज्यूमर है जो काफ़ी बिजी होते हैं और जिनको कुछ क्रिएटिव चीज़ें या कोई आइडिया दिमाग में आता है, तब उन सारे चीज़ों को वो इस एवरनोट एप्लीकेशन पे नोट कर सकते हैं। तो ये है पोजिशनिंग स्टेटमेंट।
तो अभी तक आपने देखा कि किस तरीके से आप वैल्यू प्रोपोजिशन को आइडेंटिफाई करते हैं, किस तरीके से आप कॉम्पिटिटिव एडवांटेज को आइडेंटिफाई करते हैं, उसके बाद राइट कॉम्पिटिटिव एडवांटेज को आप चूज करते हैं, उसके बाद आप एक ओवरऑल पोजिशनिंग स्ट्रेटजी बिल्ड करते हैं। अब आखिरी पॉइंट आता है कि आपने जो भी स्ट्रेटजी बना ली अब उसको कम्युनिकेट भी करना है, डिलीवर भी करना है द चूजन पोजीशन, यानी जो भी आपने पोजीशन अपने प्रोडक्ट की बनाई है उसे आपको कम्युनिकेट करना है कस्टमर को और डिलीवर भी करना है। तो ये था पोजिशनिंग। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। Thank you.